Hey guys, good morning, welcome back to a fresh video. और आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूँ quantum university के बारे में। तो quantum university कहाँ पे सिचुएटेड है गाइस? ये है रुड़की उत्तराखंड में। तो एक बहुत अच्छे तरीके से मैं आपको ये कॉलेज रिव्यू बताऊंगा, एक ऑनेस्ट तरीके से कि क्या फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं, क्या रैंकिंग है, कैसा प्लेसमेंट है, fee structure, everything I am going to tell you. तो सबसे पहले शुरू करते हैं यार एस्टेब्लिशमेंट की। 2008 में ये कॉलेज एस्टेब्लिश हुआ है, यानी कि थोड़ा सा नया कॉलेज है। उसके अलावा अगर इंस्टीट्यूशन टाइप की बात करें तो ये एक प्राइवेट कॉलेज है। कैंपस एरिया साइज की बात करें तो 30 एकर्स का यहाँ पे ओवरऑल टोटल कैंपस आपको देखने को मिल जाएगा। उसके अलावा लोकेशन तो मैंने आपको बता दिया, रुड़की उत्तराखंड में ये कॉलेज है। रैंकिंग की बात करें तो एन I R F ranking, इसको रैंकिंग दिया नहीं गया है, it is not ranked. Connectivity की बात करें तो हमेशा <clears throat> ये जानना बहुत ज़रूरी होता है कि एयरपोर्ट से, रेलवे स्टेशन से, बस स्टॉप से कितना डिस्टेंस में। तो जो ग्रैंड, जॉली ग्रैंड देहरादून एयरपोर्ट है उस वहाँ से आपको 45 किलोमीटर का डिस्टेंस देखने को मिल जाएगा। Then Roorkee railway station से 28 kilometre and Saharanpur railway station जो कि यूपी में आता है, ये बॉर्डर में है, इसीलिए वहाँ से भी 26.3 किलोमीटर आपको देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट बात हर स्टूडेंट्स को जानना ज़रूरी है, that is about the mode of admission. तो मोड ऑफ एडमिशन कैसे होता है? पहला तरीका जो सबसे अच्छा तरीका है वो ये है कि डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, वो लिंक में जाके आपको फॉर्म को फिलअप कर लेना है, रजिस्टर कर लेना है, फीस पेमेंट नहीं करना है। जो टीम है वो आपको आगे का प्रोसेस कंटिन्यू कर देगी। तो डिस्काउंटेड रेट में भी आपको यहाँ पे फीस होगा। जो एक्चुअल फॉर्म का कॉस्ट होता है वो ज़्यादा होता है। और, और एक तरीका है यहाँ पे क्यू केयर एंट्रेंस एग्जामिनेशन, जो कि कॉलेज का खुद का एग्जामिनेशन है जिसके ज़रिए से वो एडमिशन लेते हैं। बट अभी के टाइम पे आप अगर डायरेक्ट एडमिशन कराना चाहते हैं तो डायरेक्ट एडमिशन भी पॉसिबल है। काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि जो डिस्क्रिप्शन में लिंक होता है एजुकेशन जी प्राइवेट लिमिटेड के ज़रिए से, क्या वो जेन्युइन है, पैसा तो फंस नहीं जाएगा, आपका कोई पैसा नहीं फंसेगा, ये जेन्युइन है। एंड उसके अलावा और एक बात मैं बताना चाहूँगा कि आप ना आ, उनके जो नंबर है, नंबर दिया गया है, उनके नंबर को कॉल करके भी आप कंफर्म कर लीजिए। एंड उसके अलावा आपको फीस पेमेंट नहीं करना है, आपको बस फॉर्म फिलअप करना है, फिर बाकी का process they will continue, they will call you, they will ask you the details, बाकी का प्रोसेस कंटिन्यू होगा। So this is completely genuine. Apart from that JEE main score और ट्वेल्थ बोर्ड में आपका अगर अच्छा मार्क्स आता है उस मार्क के बेसिस पे भी एडमिशन हो जाता है। Fee Structure की बात कर लेते हैं। अगर आप आउटसाइड उत्तराखंड है, यानी कि कोई दूसरे स्टेट से हैं, आप जाके उत्तराखंड में पढ़ाई करना चाहते हैं, for you the total fees will be around nine to eleven lakhs. ये नाइन टू इलेवन क्यों है? क्योंकि अगर आप नॉन एसी हॉस्टल ऑक्यूपाई करते हैं, नॉन एसी वाला हॉस्टल लेते हैं तो आपको 9 लाख खर्चा होगा, और अगर एसी वाला लेते हैं तो 2 लाख एक्स्ट्रा हो जाएगा, यहाँ पे 11 लाख के आसपास आपका खर्चा हो जाएगा नॉन उत्तराखंड स्टूडेंट्स के लिए।
And this fees structure is including your hostel, खाना पीना एंड your academics, सभी चीज़ को मिला के 9 से 11 लाख रुपए मैंने आपको बताया। उत्तराखंड डोमिसाइल की बात करते हैं, यानी कि जो लोग उत्तराखंड में रहने वाले हैं, उत्तराखंड के ही स्टूडेंट्स हैं और वहाँ पे पढ़ना चाहते हैं, उनके लिए 8 से 10 लाख लगेगा। नॉन एसी बच्चों के लिए 8 लाख और एसी बच्चों के लिए 10 लाख रुपए। ये अप्रॉक्सीमेट फीस है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है 40-50 हज़ार रुपये, बट लाखों में ज़्यादा चेंजेस नहीं होगा। स्कॉलरशिप की बात करते हैं तो जी हाँ, आपको स्कॉलरशिप भी मिल जाता है। अगर आप डायरेक्ट सीएससी में एडमिशन चाहते हैं तो सीएससी में भी एडमिशन पॉसिबल है, वही आपको डिस्क्रिप्शन में जाके सारा प्रोसेस कंप्लीट करना है। जेई रैंक के बेसिस में होगा, जेई एग्जाम नहीं दिए हैं या फिर उसमें लो स्कोर आया है उसके बाद भी आपका एडमिशन हो जाएगा, क्योंकि एग्जाम तो होता है। ट्वेल्थ बोर्ड में अगर 90% एबव लाते हैं तो आपको आ, मतलब डिफरेंट स्कॉलरशिप रहता है कि 90 प्लस, 95 प्लस, ऐसे डिफरेंट लेवल्स रहते हैं। उससे अगर आपका ज़्यादा रहता है तो परसेंटेज ऑफ स्कॉलरशिप आपका वैसे वेरी होता रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं कोर्सेस ऑफर्ड की, क्या क्या कोर्सेस मिलते हैं इस कॉलेज में। अंडर ग्रेजुएट का कोर्स रहता है जो कि नॉर्मल बीटेक है। आप लोग और मैं भी बीटेक किया हुआ हूँ सीएससी से, तो मैं आपको बता सकता हूँ कि हाँ, it is a good college. And UG मतलब अंडर ग्रेजुएट पीजी कोर्स भी कर सकते हो, पोस्ट ग्रेजुएट जैसे एमटेक वगैरह। फिर इंटीग्रेटेड बीटेक प्लस MBA भी एक कोर्स है इनका, यानी कि आप बीटेक भी करोगे, बीटेक के बाद काफ़ी लोग MBA प्रेफर करते हैं, तो आप वहीं पे ही बीटेक के बाद MBA कंटिन्यू कर सकते हो। नेक्स्ट पीएचडी प्रोग्राम्स भी होता है, तो अभी हमको वो सारी चीज़ों पे फोकस नहीं करना है, we have to focus on BTech जो कि अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम के अंडर आ जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं बीटेक ब्रांचेस की। तो बीटेक में क्या क्या ब्रांचेस हैं, सीएससी, मैकेनिकल इंजीनियरिंग, फिर ईसी यानी कि electronics and communication engineering, petroleum engineering, civil engineering, these are the different branches available. अब बात करते हैं one of the most important points की, जहाँ पे स्टूडेंट्स का और पेरेंट्स का ज़्यादा कंसर्न रहता है, that is about the placements. अब प्लेसमेंट कैसे होता है? Highest Package इनका अभी पिछले साल जो था that was 18 lakhs per annum, 18 LPA था। एंड अभी तक का सबसे हाईएस्ट एक कॉलेज का पैकेज क्या है, 33.5 LPA। सो तैंतीस, साढ़े तैंतीस लाख का पैकेज है, ये सालाना मिलता है। यहाँ पे स्टॉक्स वगैरह बहुत सारा इंक्लूड होता है। अगर आप जानना चाहते हैं तो मेरा एक वीडियो फॉलो कर सकते हैं, देख सकते हैं, जहाँ पे मैंने बताया है जो अमेजॉन का है 45 लैक्स का पैकेज, उसका ब्रेकअप क्या है, ब्रेकआउट क्या है, कितना लाख मिलता है एक साल में, इन हैंड बैंक में कितना ट्रांसफ़र होता है, सभी चीज़ मैंने बता रखा है सैलरी को लेके। एवरेज पैकेज की बात करते हैं तो 4 से साढ़े चार लाख आपको यहाँ पे मिल जाएगा एवरेज पैकेज। और यहाँ पे मास रिक्रूटर्स बहुत ज़्यादा आती है। मास रिक्रूटर्स मतलब जो बल्क में, बंच में स्टूडेंट्स को उठाते हैं। बट मेरा अगर एनालिसिस अगर देखें तो आप लोग मेरे एनालिसिस को फॉलो करते हो, मैं एनालिसिस बताता हूँ। यहाँ पे Fee Structure है 9 से 10 लाख रुपए, 11 लाख रुपए नॉन उत्तराखंड के लिए। तो मान लो 10 लाख रुपए, अगर आप 10 लाख रुपए पे करते हो और रिटर्न में आपको चार साढ़े चार लाख का पैकेज मिल भी जाता है ना, that is a decent and good number, क्योंकि 2 साल में, 2.5 साल में आप अपना कंप्लीट फीस रिकवर कर लोगे और आपका प्रमोशन भी होता रहेगा, आप दूसरे कंपनीज वगैरह भी चेंज करते रहोगे। So this is a good deal for you. Okay, ऐसा नहीं कि Fee Structure 20-22 लाख है और वहाँ पे आपको चार साढ़े चार लाख का पैकेज मिल रहा है। Fee Structure भी रीजनेबल है, मिडिल क्लास पीपल आज के डेट में डेफिनेटली अफोर्ड कर सकते हैं। मैं आज से 4 साल पहले इंजीनियरिंग किया था और उस टाइम पे मेरा Fee Structure वही मतलब, टोटल अगर 4 साल का कंसिडर करें तो 10-12 लाख आ ही गया था टोटल में। तो आप लोगों को तो डेफिनेटली उतना आ ही जाएगा आज के डेट में, 2022 से कैलकुलेट होके कंसिडर हो रहा है, आप सोच सकते हो। तो मास रिक्रूटर कंपनीज यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं, पिछले साल 173 प्लस कंपनीज यहाँ पे विजिट किया है, जिसमें से majority of them mass recruiter थे। अगर आपका एक्सेप्शनल स्किल बनता है, कोडिंग स्किल, पर्सनालिटी बहुत अच्छा रहता है और आप रिप्रेजेंट कर पाते हो अपने आइडियाज़ को अच्छे तरीके से, तो फिर आप हायर पैकेजेस के लिए भी एलिजिबल हो गए। ऑफ कैंपस अपॉर्चुनिटीज़ भी ले सकते हो, ऑन कैंपस में भी जो अच्छा कंपनीज आता है वहाँ पे अपना स्किल्स को प्रूव करके आप हायर पैकेजेस ले सकते हो। और बेस्ट थिंग बात करें quantum university की, तो यहाँ पे एडमिशन लेना इजी है, आप एडमिशन ले सकते हो, Fee Structure भी रीजनेबल है एंड ऋषिकेश हरिद्वार यहाँ से बहुत करीब है, तो आप लोग अगर छुट्टी में वीकेंड्स वगैरह या फिर कोई 3-4 दिन 7-8 दिन का छुट्टी भी मिलता है तो आप रिवर राफ्टिंग, फिर क्लिफ जंपिंग, ट्रैकिंग, कैंपिंग वगैरह कर सकते हो, बहुत सारे एडवेंचर चीज़ें कर सकते हो। मैं भी रिसेंटली प्लान कर रहा हूँ उत्तराखंड जाने का, देहरादून, फिर वहाँ पे और क्या है नैनीताल वगैरह घूमने का। I hope वहाँ के कोई स्टूडेंट्स अगर देख रहे हो तो मुझे थोड़ा सा हेल्प कर पाओगे। और इंटरडिसिप्लिनरी प्रोग्राम्स भी होते हैं। इंटर देखो यहाँ पे दो चीज़ होता है, एक होता है इंटरडिसिप्लिनरी प्रोग्राम्स, दूसरा होता है पैशन प्रोग्राम्स। इसका मतलब क्या है मैं आपको समझा देता हूँ। इंटरडिसिप्लिनरी प्रोग्राम्स मतलब कि यहाँ पे माइनर डिग्री मिलेगा। आप अगर एंटरप्रेन्योरशिप लेते हो, फॉरेन लैंग्वेजेस लेते हो, डिजिटल मार्केटिंग लेते हो, रोबोटिक्स लेते हो, तो इन सब चीज़ों में आपको छोटा-छोटा डिग्री भी मिल जाएगा। मेन डिग्री तो आपका बीटेक रहेगा, सपोज आप सीएससी से कर रहे हो, कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग से, so that will be your major degree. Minor degree में सपोज आपका एंटरप्रेन्योरशिप में इंटरेस्ट है, तो एंटरप्रेन्योरशिप में आप अपना एक छोटा सा डिग्री कर सकते हो। वहाँ पे कोर्सेज रहेंगे, आपको टेस्ट देने होंगे और कंप्लीट करके आपको एक माइनर डिग्री मिल जाएगा। पैशन प्रोग्राम्स की बात करें तो पैशन प्रोग्राम में सपोज आपको कोई भी पैशन रिलेटेड चीज़ें पसंद है, वहाँ पे आपको सर्टिफिकेट मिल रहा होगा, you will be getting certificate. Okay, so these are the differences between passion program and interdisciplinary programs.
अब बात करते हैं थोड़ा सा कॉन्स की। ऑब्वियसली कोई कॉलेज तो हंड्रेड परसेंट पूरा क्या बोलते हैं अच्छा तो नहीं रहेगा ना, कुछ तो उसके डीमेरिट्स भी रहेंगे। तो डीमेरिट्स यहाँ पे मुझे कुछ कुछ देखने को मिले, जैसे कि ये अभी नया कॉलेज है, 2008 में बना हुआ है, ग्रोइंग फेज में है, विथ टाइम ये इम्प्रूवमेंट कर रहा है। अभी 2008 में ओपन होके भी 173 कंपनीज विजिट किया, that is a good number. But अगर मास रिक्रूटर की जगह अगर कुछ प्रोडक्ट बेस्ड कंपनीज भी आते हैं तो थोड़ा सा और अच्छा होता है, that is my suggestion. तो प्लेसमेंट्स यहाँ पे थोड़ा ओके ओके है, उतना एक्सेप्शनल एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं है, बट Fee Structure के हिसाब से देखा जाए तो it is good. Next 75% attendance तो मेंटेन करना रहता है, ये तो अच्छा चीज़ है। वैसे किसी किसी कॉलेजेस में आज के डेट में मेरे स्टूडेंट्स बताते हैं, मैं भी खुद पढ़ा हूँ, 80% अटेंडेंस मेंटेन करना पड़ता था बीटेक में। So that is again a very strict number. Next बात करते हैं हॉस्टल कर्फ्यू की। तो हॉस्टल में इन टाइम रहता है ना, तो बॉयज़ लोग को थोड़ा सा रिलैक्सेशन रहता है, गर्ल्स लोग का थोड़ा स्ट्रिक्ट टाइमिंग रहता है। और uh, वैसे देखा जाए तो 8 से 9 बजे के अंदर आपका हॉस्टल कर्फ्यू टाइमिंग रहता है। इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो अभी अंडर कंस्ट्रक्शन ही है कुछ यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर। सो आप जैसे जाओगे तो वही काम चलता रहेगा, मतलब ऐसे कॉलेजेस में ना साल भर थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत ऐसे काम होते रहते हैं। अब बात करते हैं लोकेशन की, थोड़ा सा ये आउटस्कर्ट में है क्योंकि कैंपस 30 एकड़ में है। जो थोड़े बड़े कॉलेजेस होते हैं ना वहाँ पे कैंपस आपको थोड़ा आउटस्कर्ट में ही देखने को मिलता है, क्योंकि ट्रैवलिंग एंड ऑल तो करोगे आप, बट वो जो फैसिलिटीज़ रहेगा उनका लैब सेटअप, प्लेग्राउंड वगैरह, तो ये ऑब्वियसली थोड़ा ज़्यादा एरिया में करना पड़ता है। आउटस्कर्ट में जगह रहता है, अगर टाउन के बीच में करेंगे, सिटी के बीच में करेंगे तो जगह कहाँ से आएगा, इसीलिए आउटस्कर्ट में थोड़ा सा, इसीलिए इंटीरियर एरिया में देखने को मिलेगा। हॉस्टल्स की बात करते हैं तो हॉस्टल रूम सारे वेल मेंटेन्ड है, अच्छे hostel room, obviously private college है यार, हॉस्टल रूम तो अच्छे ही मिलेंगे। 24 आवर सिक्योरिटी है, तो टाइट सिक्योरिटी है, AC room non AC room दोनों मिल जाएगा। ड्रिंकिंग वाटर की बात करें तो हर फ्लोर में आपको आरओ फैसिलिटी मिल जाएगा, सेफ ड्रिंकिंग वाटर है, 24 आवर वाटर सप्लाई है, 24 आवर आपको लाइब्रेरी एक्सेस में मिल जाएगा हॉस्टलाइट्स के लिए, जो हॉस्टलर है ना उन लोगों के लिए 24 आवर लाइब्रेरी एक्सेस मिल जाएगा। Medical facilities and availability of doctor भी है, अगर आपको कोई दिक्कत होता है, हेल्थ इश्यूज आ जाते हैं तो डॉक्टर भी वहाँ पे अवेलेबल रहेंगे जो आपका चेकअप कर पाएंगे इमीडिएट केस में। लॉन्ड्री फैसिलिटी भी है, तो आप पैसा दे के अपना कपड़ा वगैरह धुलवा सकते हो, प्रेस वगैरह करवा सकते हो। हॉस्टल रूम थोड़ा सा स्ट्रिक्ट है गर्ल्स लोगों के लिए। वाईफाई जी हाँ अवेलेबल है। कॉमन रूम एक है जहाँ पे एलईडी टीवी है, तो एलईडी टीवी के साथ कॉमन रूम आप जाके वहाँ पे टीवी वगैरह एंजॉय कर सकते हो। खाने की बात करते हैं डाइनिंग फैसिलिटी यहाँ पे मेस फैसिलिटी हॉस्टल के अंदर ही है, खाना पीना मिल जाएगा। फूड जो है ओके ओके है, क्योंकि आपको पता है इंजीनियरिंग कॉलेजेस में खाना उतना अच्छा नहीं होता, बढ़िया नहीं होता, घर जैसा आपको फील नहीं आएगा। रेयरली किसी कॉलेज में होता है जहाँ पे बहुत एक्सेप्शनल, बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अच्छा खाना मिलता है, बट यहाँ पे आपको फूड ओके ओके टाइप देखने को मिल जाएगा। एंड कोई बात नहीं है, आपको रेस्टोरेंट, कैंटीन और वो फैसिलिटीज़ भी साइड में अवेलेबल है। तो अगर आपको कैंटीन का खाना अच्छा नहीं लगता तो वहाँ पे आप जाके खा सकते हो, बट अल्टीमेटली वहाँ पे पैसा देना पड़ेगा, बट हाँ खाना अच्छा मिल जाएगा वहाँ पे एज़ कंपेयर टू कैंटीन। वो मेरे कॉलेज में भी होता था वैसे। कैंपस फैसिलिटीज़ की बात करें, प्राइवेट कॉलेज है तो आपको लैब वगैरह बहुत अच्छे वेल इक्विप्ड मिल जाएंगे, सारे फैसिलिटीज़ मिलेगा, तो आपको कंप्लेन कोई नहीं देखने को मिलेगा। भले आप वहाँ पे अच्छे से पढ़ाई ना करो, थोड़ा सा ढीला मार लो, बट वहाँ पे फैसिलिटीज़ उनके तरफ से फैसिलिटीज़ अच्छा मिलेगा। लाइब्रेरी की बात करते हैं, फुल्ली एयर कंडीशनर है, बहुत बड़ा ह्यूज लाइब्रेरी है और वाईफाई के साथ ये वेल इक्विप्ड है। फेस्ट की बात करते हैं तो यहाँ पे तीन फेस्ट होता है, जितना इन्फॉर्मेशन मुझे पता चला। एक है धरोहर जो कि एनुअल कल्चरल फेस्ट होता है उनका। नेक्स्ट अभिव्यक्ति जो कि तीन दिन का लॉन्ग फेस्टिवल होता है, और एक होता है क्वालम्पिक्स। क्वालम्पिक्स में हॉस्टल स्पोर्ट्स लीग होता है। हॉस्टल स्पोर्ट्स लीग मतलब जो डिफरेंट हॉस्टल्स रहेंगे ना, वो लोग के आपस में बीच में एक स्पोर्ट्स कंपटीशन रहेगा। आउटडोर स्पोर्ट्स की बात करें तो sports facilities it is very good. आपको स्पोर्ट्स फैसिलिटीज जैसे कि lawn tennis, cricket, basketball, volleyball, fitness centre, football, badminton, ये सारे फैसिलिटीज़ आपको मिल जाएंगे। जिम्नाजियम की बात करते हैं तो जो लोग फिटनेस फ्रीक हैं जिम वगैरह जा सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं। So that's all about this college. I hope आपको पसंद आया होगा ये कॉलेज रिव्यू। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दो, पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। कुछ आपके मन में डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, और कमेंट सेक्शन में मैं पिन करके एक लिंक दे दूंगा, वो लिंक के ज़रिए से जाके आप फॉर्म को फिलअप कर लो, रजिस्टर कर लो। पैसा पे करने का कोई ज़रूरत नहीं है, मैं फिर से बता रहा हूँ। If you want you can call the given number, और कॉल करके आप सारा डिटेल ले सकते हो। कुछ भी आपके मन में डाउट है तो आप पूछ सकते हो, ठीक है। आई होप आपको ये पसंद आया। मिल रहे होंगे अगले वीडियो में, तब तक all the very best and जय हिंद।